बवंडर बोरा योट्यूब समसान बना दूगा तू योट्यूब को समशान बनाए ना बनाए पर तेर को किसी ने जरूर वो बनादी जो तू असलियत में काटून स्रागता मित्रों जोगंडर को कमेंटर में गालीयां पढ़ती है कैडि कैडि और जोगंडर कुट्टे की पूंच एक तरह है कितनी भी दिन सीधी करने की कोशिश करो पर निकलेगी भाई तेडि की तेडि बवन्टर आएगा 20 नॉम्बर को बवन्डर पिल्हाल तो तेरे मूँ में थूक आ रहा है मेरे घिनोने केचुए तुम सारे के सारे छपड़ी यूट्यूबर तुम लोग उने पंगया क्या था ना रे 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 मूँ तक साफ नहीं करता वीडियो बनाते वक्त और जानवरों जैसी आवाजे निकालता रहता है वह अलग अबे हसमत चुड़ेलों की बस्ती की सस्ती धूबबती अगर असली चुड़ेल ने देख लिया तो तेरी इतिनी डरावनी हसी देख के वह अपना काम धन्दा छोड़ देगी तेरे डिस पहले पंदरा को आने वाला था फिर वह बीस को गया डिलेई होता जा रहा है तेरे दिमाग की तरह है जो कि 10-12 साल की एज में आ जाना चाहिए था पर अभी तक नहीं आया और मुझे तो आगे की कोई उमीद भी नहीं दिख रही है अरे थूकना बंद कर तू पहले मरियो चिपकली के गिले अंडे यूटूब पे थरा भाई जोग इंदर के नाम से कोई भी वीडियो नहीं मांगता थरा भाई जोग इंदर को इतना अंदर तक कि जान लाके जोर लाके अगर आँखे बढ़ी करने के कोशिश करेगा तो यह तो आंके बाहर निकल के भरत नाट्यम करने लगेंगी या तो पिर तेरा जोर पूरा पीछे लगे जोर जबरस्ती का तेरे को दस्त लग जाएगा वीडियो डिलेट क्या है बे वीडियो डिलेट बाद में करवा ले ना पहले मोबाईल चलाना सीख ले एक स्वाइप तो करते बन नहीं रहा है तुछ से अच्छा मोबाईल मेरी ओडियो चला लेती है वीडियो चालू होते ही सबसे पहले लाइक और कमेंट करते हैं और इंटरनेट पर जितने छाती के बाल दिखा रहा है तो इतने अगर तुना दिमाग दिखाया होता तो यह वीडियो नहीं बनानी पड़ती मुझे प्लिक्स कपड़े वपड़े मत थाड़े यार प्लिक्स यार अपनी सकल देख उसके बाद जो इंदर के ओपर रोश मारना सो समझ के तेर से 20 गुना स्मार्ट हूं समझ गया पूरे 20 गुना स्मार्ट है हमारा लॉंड़ पर इस बिचारे को यह भी नहीं पता होगा कि स्मार्ट आपको दिमाग से होना जरूरी है शकल से नहीं और दिमाग के मामले में तो 20 गुना गड़े में हमारा चमन धतुया बाइद वे लड़का आजकल रैपिंग भी करने लगा है डिस्की तैयारी हाँ पता है भाई तू पागल है भाई प्यार में आशिक जैसे बाल हो रहा है जाके ढूंड कोई नाई मेरी सटके लिए दूद की चाई मेरे भाई मेरा सिस्टम है हाई बिपी हाई है मुझे बुखा रहा है और मैं चला यसी वहाँ दिन बर चुपती जलती गर्मी में बैटा रहता है तो बिमारी होगा और साथ मैं खुजली भी होने लगी है गाली खाने की इला दुगा सिस्टम मैं सब को दिखा दूगा जीन तो कल में रैप करके बता दूगा पब्लिक के 알े डिश्ट्रैक मैं ला दूगा छपए सपए यूट्योबर को मुतोड़ जवाब दिखा दूगा तुझे तेरे असली गोले पर भेज़ दिया जाएगा क्योंकि जैसी तू फिली में मुझे नहीं लगता तू इस गोले का जीव है जो आस तक नहीं हुआ वो अब होके दिखाएगा आस तक जो किसी नहीं क्या वो थारा बाई जो इंदर करके दिखाएगा और एक तो यह उपर इसलिए भी देख रहे हैं क्योंकि अगर मुबाइल में देखेगा तो वहां लाइव में कमेंट में इतनी गंदी गंदी गालियां पड़ रही है क्या नहीं वोला लोगों ने इस नशीले पदार्थ को देव जोशी बोलते हैं अब इसको चोडेल चिपक गई है क्या शिर्धर लेजनर महाशाय का कहना है भाई मेरे पापा की मेंटल होस्पिटल है अपने पापा से बात करो और इसको लेके जाओ और जो भी इसको ले जाने का खर्चा होगा पागल पाने के होस्पिटल में अब बेटा तुझे धुमा इठाना अब जाके गोबर उटा जैसी तेरी हरकत है तुस्से कोई गोबर भी ना उटवाए और कौन मान राय खुद को रेपर हैं किस रेपर ने पाप कर दिया तुस्से कुछ बोलने का सीने नहीं बोला होगा यह खुद से ही तो बोलता रहता टोनी ककड के गानों में बढ़िया लिरिक्स और इसकी बातों में लोजिक कभी नहीं मिलते ना नको बिल्कुल नहीं रैप मैं बताऊंगा गाना किसे बोलते हैं गाना हिला दुगा मामला जो जोग इंदर थारा बाई जोग इंदर कमिंग सून ओके भाई या हिला देना मामला देखनें इसकी रैपिंग को भी 20 ता रिक को डिस आने वाला है और इस वीडियो पे अगर 24 घंटे में देड़ ल अच्छा तुम चलते हैं चमकता सितारा जैसा आस्मान में मैं चिल वागी होगी वड़ी ताप मान में मैं भी बेठा मस्ती में